हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि IUI कराने के कितने दिन के बाद प्रेगनेंसी होती है और IUI कराने के कितने दिन के बाद आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए। क्योंकि अगर आपने बहुत जल्दी प्रेगनेंसी टेस्ट कर लिया तो दो बातें हो सकती हैं। एक तो आपको एक फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिल सकता है, यानी कि प्रेग्नेंट तो आप हो गई हैं लेकिन टेस्ट किट में ना आए कि आप प्रेग्नेंट हैं, एक नेगेटिव रिजल्ट शो कर दे। दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि आप प्रेग्नेंट ना हो और फिर भी आपकी जो टेस्ट किट है वो पॉजिटिव शो कर दे। ऐसा किस लिए होता है? क्योंकि कई बार जब IUI कराया जाता है तो हर पेशेंट में तो नहीं, लेकिन किसी किसी पेशेंट में एचसीजी हार्मोन का इंजेक्शन दिया जाता है ओव्यूलेशन को इंड्यूस करने के लिए। एचसीजी हार्मोन के लेवल्स को जब आपकी टेस्ट किट डिटेक्ट करती है तो वो आपको एक फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट दे देती है, क्योंकि प्रेगनेंसी टेस्ट किट्स भी ऐसे ही काम करती है, क्योंकि प्रेगनेंसी हार्मोन होता है एक्चुअली में एचसीजी हार्मोन, वो प्रेग्नेंट महिलाओं में मिलता है, उसी को डिटेक्ट करके आपकी किट आपको पॉजिटिव या नेगेटिव रिजल्ट देती है। लेकिन जो आपको इंजेक्शन लगा है उसी हार्मोन का, अगर उसके लेवल्स उसने डिटेक्ट कर लिए तो आपको एक फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसलिए बहुत जल्दी भी टेस्ट नहीं करना चाहिए। सही टाइमिंग क्या रहता है टेस्ट करने का वो भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि आखिर IUI होता क्या है और किन केसेस में, किन इनफर्टाइल कपल्स में इसकी ज़रूरत पड़ती है और इससे फ़ायदा होता है, क्योंकि आज तक इस टेक्निक के द्वारा बहुत सारे इनफर्टाइल कपल्स ऐसे हैं जिनको कि संतान सुख की प्राप्ति हुई है। तो ये IUI क्या है? IUI का फुल फॉर्म होता है इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन। इसमें क्या किया जाता है कि हस्बैंड का जो सीमेन का सैंपल है वो लिया जाता है, उसमें से जो हेल्दी स्पर्म्स होते हैं, अच्छे स्पर्म्स होते हैं जिनकी मोटिलिटी अच्छी होती है, उनको अलग कर लिया जाता है। एक तरीके से कॉन्सेंट्रेट करके एक अलग से सैंपल बनाया जाता है, वॉश करके स्पर्म्स को, और उसके बाद इस कॉन्सेंट्रेटेड सैंपल को महिला के या वाइफ के यूटरस में डायरेक्टली डाल दिया जाता है। जबकि जो आपका नॉर्मल सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है उसमें जो सीमेन का डिपोजिशन होता है वो आपकी वेजाइना में होता है, उससे ऊपर नहीं होता है। उसके ऊपर स्पर्म्स को खुद ट्रैवल करके जाना होता है। सर्विक्स यानी कि बच्चेदानी या यूट्रस का जो मुंह होता है उसको क्रॉस करते हुए यूट्रस में जाना होता है, यूट्रस से फिर फेलोपियन ट्यूब में जाना होता है, क्योंकि जो एग होता है फीमेल का वो ओव्यूलेशन के बाद आपकी फेलोपियन ट्यूब का जो बाहरी हिस्सा होता है, आउटर एंड होता है, वहां पे मौजूद रहता है। तो ये पूरा सफर तय करते हुए हेल्दी स्पर्म्स को आपके एग तक पहुंचना होता है। अब इस प्रोसेस को थोड़ा इजी कर दिया जाता है इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन के द्वारा। डायरेक्टली जो हेल्दी स्पर्म्स हैं उनको सीधे आपके यूट्रस में पहुंचा दिया जाता है एक कैथेटर के द्वारा। एक पतली सी ट्यूब होती है जो आपकी वेजाइना के थ्रू आपके सर्विक्स को क्रॉस करते हुए सर्विक्स के थ्रू आपके यूट्रस में पहुंचती है, उसके थ्रू आपके अंदर जो स्पर्म्स होते हैं उनको डायरेक्टली पहुंचा दिया जाता है। तो ये जो टेक्निक होती है ये किन पर्टिकुलर केसेस में ज़्यादा हेल्पफुल होती है। देखिए, अगर किस कोई इनफर्टाइल कपल है और उनके में सर्विक्स से रिलेटेड कोई कॉज है जिसकी वजह से कि प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, यानी कि सर्विक्स का जो म्यूकस है बहुत ज़्यादा थिक है, स्पर्म्स उसको क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं, तो उस कंडीशन में अगर आपका IUI किया जाएगा तो आपके प्रेग्नेंट होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि अब हेल्दी स्पर्म्स को डायरेक्टली आपके यूट्रस में पहुंचा दिया जाता है। अब इसके अलावा और कौन-कौन से केसेस होते हैं? एक तो केस होता है जिसमें कि हस्बैंड में सब फर्टिलिटी मिलती है, यानी कि उनका स्पर्म्स तो है, एजोस्पर्मिया की कंडीशन नहीं है, स्पर्म्स वगैरह हैं, लेकिन ज़्यादा हेल्दी स्पर्म्स नहीं, हेल्दी स्पर्म्स की संख्या कम है और जो अच्छी मोटिलिटी वाले स्पर्म्स हैं उनकी संख्या अगर कम है, तो उस वजह से अगर आपकी प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है तो वहाँ पे ज़रूर, क्योंकि IUI के प्रोसीजर में जो हस्बैंड का स्पर्म्स होते हैं उनको कॉन्सेंट्रेट करके और हेल्दी स्पर्म्स को, यानी जो अच्छी क्वालिटी के स्पर्म्स हैं उनको अलग कर लिया जाता है ख़राब क्वालिटी से, और अच्छी क्वालिटी वाले स्पर्म्स डायरेक्टली आपके यूट्रस में डाल दिए जाते हैं। तो इससे आपके प्रेग्नेंट होने की काफ़ी अच्छी संभावना वहाँ पे बन जाती है। तो एक तो ये कारण होता है। एक केस ऐसा होता है जिसमें कई बार हस्बैंड के जो सीमेन होते हैं उसमें स्पर्म्स होते ही नहीं है, इसको एजोस्पर्मिया की कंडीशन बोला जाता है। ऐसे में डोनर से स्पर्म्स लिए जाते हैं और डोनर स्पर्म्स को वाइफ के यूट्रस में डायरेक्टली डाल दिया जाता है, तो वहाँ पे प्रेगनेंसी पॉसिबल हो जाती है। तो इस तरीके से कई सारे केसेस होते हैं। और अब ये डिपेंड करता है कि आपका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो कैसा है, आपके हर मेंस्ट्रुअल साइकिल में ओव्यूलेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर आपके ओव्यूलेशन प्रॉपर हो रहा है तो उस कंडीशन में IUI का ट्रीटमेंट आपको दिया जा सकता है और उसमें ओव्यूलेशन इंड्यूस करने के लिए आपको मेडिकेशंस देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाँ, आपके डॉक्टर्स ये ज़रूर मॉनिटर करना चाहेंगे कि किस पर्टिकुलर टाइम में आपका ओव्यूलेशन हो रहा है, क्योंकि जब आपका ओव्यूलेशन होगा तभी आपके एक दो दिन के अंदर आपके IUI का प्रोसीजर किया जाएगा। अगर आप में ओव्यूलेशन की प्रॉब्लम है, यानी कि फीमेल बॉडी में अंडा रिलीज होने में भी दिक्कत हो रही है, अंडा नहीं रिलीज होता है, तो उस कंडीशन में आपको कुछ फर्टिलिटी बूस्ट करने के लिए या आपको ओव्यूलेशन इंड्यूस करने के लिए अलग से मेडिसिन या आपको इंजेक्शन लगाए जा सकते हैं, जिससे कि जब आपका ओव्यूलेशन होगा तब फिर आपका IUI का प्रोसीजर वहां पे कर दिया जाएगा। तो अब हम जान लेते हैं कि IUI के प्रोसीजर के बाद प्रेग्नेंट होने में कितना टाइम लग जाता है, कितने दिन लग जाते हैं और आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना चाहिए। तो जब आपका IUI होगा, जनरली आपका ओव्यूलेशन हुआ होगा, एग रिलीज हो गया होगा, तभी डॉक्टर्स आपका IUI करेंगे। उसके बाद फर्टिलाइजेशन होने में तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, विद इन वन डे भी आपका फर्टिलाइजेशन हो सकता है, यानी कि जो स्पर्म्स रिलीज किए गए हैं आपके यूट्रस में वो ट्रैवल करते हुए एग के पास फैलोपियन ट्यूब में पहुंच जाएंगे और वहां पे फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। लेकिन इसके बाद तुरंत प्रेगनेंसी नहीं होती है, क्योंकि ये जो फर्टिलाइज्ड एग होता है, ये जो जाइगोट बनता है, इसको ट्रैवल करते हुए आपके यूट्रस में आना होता है और यूट्रस में आके जब ये चिपक जाता है यूट्रस की वॉल से, तब आप प्रेग्नेंट होती हैं। तो ये जो पूरा प्रोसीजर होता है इसमें कम से कम छः दिन का टाइम लग सकता है ऑन एन एवरेज। तो जब आपका IUI होता है उसके छः दिन के बाद जनरली आप प्रेग्नेंट होती हैं। तब भी तुरंत आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके नहीं देख सकते क्योंकि पता नहीं चलेगा कि प्रेगनेंसी है कि नहीं है। अब हम जान लेते हैं कि फिर प्रेगनेंसी टेस्ट हमको कब करना चाहिए। छः दिन बाद प्रेगनेंसी आपकी हो जाएगी, लेकिन तभी तुरंत आप टेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि रिजल्ट आपका नेगेटिव आ सकता है। तो आपको और थोड़ा वेट करना होगा, यानी कि जब तक कि प्रेगनेंसी होने के बाद जो नेचुरल एचसीजी हार्मोन रिलीज होता है आपकी बॉडी में से, उसी को आपकी यूरिन प्रेगनेंसी किट जो है वो डिटेक्ट करेगी आपकी यूरिन में, तभी आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। बहुत जल्दी आप टेस्ट कर देंगे तो एचसीजी हार्मोन के लेवल्स उतने बढ़े नहीं होंगे, तो आप प्रेग्नेंट तो हो चुकी हैं लेकिन टेस्ट आपका नेगेटिव शो करेगा, तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आपको कितने दिन वेट करना चाहिए प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए? मिनिमम तो टू वीक्स का वेट होना ही चाहिए जब आपका IUI हुआ है उसके बाद, और ज़्यादा श्योरिटी रहती है अगर आप थ्री वीक्स के बाद आ, करते हैं प्रेगनेंसी टेस्ट तो उसमें और ज़्यादा श्योरिटी के साथ आप बोल सकते हैं कि प्रेगनेंसी हो गई है। लेकिन आपके डॉक्टर्स आपको ब्लड टेस्ट भी रिकमेंड कर सकते हैं IUI के दो वीक्स के बाद, तो उसमें थोड़ा और जल्दी डिटेक्ट हो सकती है आपकी प्रेगनेंसी। ब्लड टेस्ट में भी बेसिकली आपका जो एचसीजी हार्मोन होता है वो ही डिटेक्ट किया जाता है। तो इस तरीके से आज हमने इस वीडियो में जाना कि IUI का प्रोसीजर जो होता है वो कई दंपतियों के लिए वरदान के समान है और कई दंपति इसकी वजह से पेरेंट्स बने हैं, माता-पिता बने हैं। इसमें टेस्ट जो आपको करना होता है वो जनरली एटलीस्ट दो हफ्ते तो रुकना आपको होगा IUI के बाद। तीन हफ्ते बाद अगर आप करते हैं तो आपको और ज़्यादा श्योरिटी के साथ पता चल जाता है कि प्रेगनेंसी है कि नहीं है। बाकी आपके डॉक्टर जिनके द्वारा आप IUI करा रहे हैं उनके एडवाइस को ज़रूर फॉलो करिए। जैसे वो आपको बताएं दो हफ्ते बाद टेस्ट करने को बताएं तो बिल्कुल आप दो हफ्ते बाद टेस्ट करिए, अपने डॉक्टर की सलाह को ज़रूर मानिए। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूजफुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएं और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। इसके अलावा अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो इंस्टाग्राम पर भी मैं हूँ, मेरा लिंक जो है इंस्टाग्राम प्रोफाइल का वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं पिक्स डालती रहती हूँ अपने इंस्टा आईडी पर भी। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।